दोस्तों फाइनली लंबे समय के इंतजार के बाद हमारे पहले स्टेल्थ हथियार यानी कि Ghatak Bomber को लेकर आज सबसे बड़ी खुशखबरी आ चुकी है और ये इस साल का सबसे बड़ा अपडेट होने वाला है। आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय चाइना पाकिस्तान की वायुसेना को मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान की वायुसेना को अपने J thirty one stealth fighter jet देने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। साथ में पाकिस्तान की तरफ से इस बात के भी इंडिकेशन दिए गए हैं कि हम आगे चलकर तुर्की के कान फाइटर जेट को भी अपनी वायुसेना में शामिल करेंगे। यानी भविष्य में हमारे दोनों ही निकम्मे पड़ोसी देशों के पास स्टेल्थ हथियार मौजूद होंगे, लेकिन हमारे पास इन स्टेल्थ हथियार को काउंटर करने के लिए एक भी हथियार मौजूद नहीं होगा। इसी बात को देखते हुए और हमारी वायुसेना की इसी समस्या को सोल्व करने के लिए अब हमारी एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने Ghatak Bomber के एक्चुअल Prototype के फैब्रिकेशन पर काम शुरू कर दिया है। हमको हमारे इस Ghatak Bomber को बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि इस बॉम्बर की हमने सभी टेक्नोलॉजी को पूरी तरीके से बनाकर तैयार कर लिया है। साथ में इन सभी टेक्नोलॉजी का हम पहले ही अपने स्विफ्ट यूसीएवी में लगाकर परीक्षण भी कर चुके हैं, इसीलिए हमको Ghatak Bomber को बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और इस समय उम्मीद इस बात की की जा रही है कि 2025 के अंत तक हमको हमारे Ghatak Bomber का रोल आउट भी होते हुए दिखाई देगा। हम अपने Ghatak Bomber के अंदर अपने कावेरी इंजन के ड्राई वर्जन का इस्तेमाल करने वाले हैं और कावेरी ड्राई इंजन वही इंजन होने वाला है जिसकी हमने रशिया के अंदर टेस्टिंग की थी और उस टेस्टिंग के दौरान हमारे कावेरी इंजन के ड्राई वर्जन ने उम्मीद से भी बेहतर परफॉर्मेंस को दिया था। हमारे इस Ghatak Bomber की सबसे खास बात यह होने वाली है कि इस बॉम्बर की मदद से हम पाकिस्तान की राजधानी में घुसकर पाकिस्तान के ऊपर बॉम्बिंग कर कर वापस आ जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान को ये तक नहीं पता चलेगा कि उनके देश में कौन घुसा था और बॉम्बिंग कर कर कौन वापस चला गया है। इस बॉम्बर को बनाना इस समय हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो गया था, क्योंकि जल्द ही हमारे दोनों ही पड़ोसी देशों के पास स्टेल्थ फाइटर जेट मौजूद होंगे और अब इन फाइटर जेट को काउंटर करने के लिए भारत के पास भी Ghatak Bomber मौजूद होगा। और इस समय उम्मीद इस बात की भी की जा रही है कि जिस समय पाकिस्तान की वायुसेना को China J thirty one fighter jet देने शुरू कर देगा, उसी समय के आसपास हमको हमारा Ghatak Bomber भी प्रोडक्शन में जाता हुआ दिखाई देगा। इस बॉम्बर के आ जाने के बाद हमारी वायुसेना की क्षमता काफी ज्यादा बेहतर हो जाएगी। और अब इस Ghatak Bomber को लेकर हमको हर चार से पांच दिनों बाद एक बड़ा अपडेट देखने को मिलेगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी वायुसेना के पास Ghatak Bomber कितनी संख्या में होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video.